नमस्कार दोस्तो आपने इंशुरेंस पॉलिसीज के बारे में तो जरूरूर सुनाओगा जिसमें टर्म इंशुरेंस और हेल्थ इंशुरेंस ये नाम हम बार बार सुनते हैं तो चलिए आज जानते हैं कि टर्म इंशुरेंस और हेल्थ इंशुरेंस इनमें क्या अंतर होता ह दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारी चैनल के बाकी के वीडियो भी ज़रू चेक करें साथ ही अगर हमारी चैनल पर आप नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रू दबाएं इसका सिंपल सा मतलब ये है कि एक कस्टमर याने जिस रेक्टी ने किसी कंपणी की हेल्थ इंसुरिंस पॉलिस सी ली है वो उस कंपणी को हर महिना एक फिक्स प्रिमियम देता है और बदले में वो कंपणी उस कस्टमर की आचानक से निकले medical expenses जिसमें किसी भी बिमारी का treatment, surgeries और hospitalization इन सब का खर्चा उठाती है या फिर एक fixed amount निर्धर्ट करती है उस customer के किसी भी medical treatment के खर्चे को उठाने के लिए इन सब के लिए customer और insurance company के बीच एक agreement होता है कि कितनी साल तक premium भरना है और company इतनी साल तक उन्हें illness cover देगी इस policy में आपने भरे हुए premium के पैसे policy खत्म होने पर वापिस नहीं मिलते हैं क्योंकि आपके हर महीने के premium के बदले company आपके आचानक से निकले किसी भी health treatment के खर्चे को उठाने का promise करती है अब बात करते हैं term insurance के बारे में term insurance जैसे की नाम से ही आपको पता चलता है कि ये fix time period के लिए आपको protection देती है इसमें भी customer company को monthly एक fix amount का premium भरती है और अगर unfortunately उस policy के fix किये गए term के बीच अगर आपके death हो जाती है तो insurance company आपके nominee याने आपने जिस वेक्ति को अपना वारिश तै किया है उसे एक fix amount पे करती है क्योंकि आपके बाद आपकर निर्भर family को financially problems का सामना ना करना पड़े term insurance policy में भी आपने भरे होए premium के पैसे policy खत्मोंने पर वापिस नहीं मिलते हैं क्योंकि उन premiums के बदले company आपको आपके बाद family को financially support करने का promise करती है अब आप समझी गए होंगे कि health policy policy term के बीच आपके medical treatment का खर्चा उठती है और term insurance policy policy term के बीच अगर आपकी death हो जाती है तो आपके family को एक बड़ी रकम financially support की तौर पर देती है दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने जरुरत मन दोस्तों में जरुर शेयर करें साथ ही चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरुर दबाए